श्रावण के महीने की अमावस्या को hariyaliअमावस्या कहते हैं और इस दिन शिव जी को मनाने का, पितृदेवों का आशीर्वाद पाने का और तमाम तरह के कुंडली के दुर्योगों से मुक्ति पाने का एक बहुत ही दुर्लभ संयोग के साथ दिन आया है।
सावन का महीना चल रहा है और सावन के महीने में एक नियम बना लें अपने घर में, तो भोले बाबा की कृपा भी बरसेगी और जीवन में खुशियाँ भी आएगी, नकारात्मक ऊर्जा दूर चली जाएगी और फिर आपके जीवन में सब कुछ बदलता हुआ आपको नजर आएगा। क्योंकि शिव जी आपके भाग्य को लिख देते हैं, वो जैसा चाहे वैसा। तो आप में वो शक्ति होनी चाहिए, आप में वो चाहत होनी चाहिए कि शिव जी से आप अपने भाग्य को लिखवा सकें, क्योंकि शिव जी सब कुछ दे देते हैं। आपको तो पता है, उन्होंने घर बनवाया, लेकिन वो भी घर पूजा के बाद दक्षिणा के रूप में दे दिए। कहने का तात्पर्य, शिव जी के पास सब कुछ है, आप जो चाहो मांग लो और आपको मिलता भी है। तो चलिए आज एक छोटा सा प्रयोग जो पूरे सावन में आपको करना है रोज। सबसे पहली बात, जब आप घर का मुख्य दरवाज़ा खोलते हैं तो दरवाज़ा खोलते ही दो चार बूंद गंगा जल अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर छिड़क दें। इससे क्या होगा, रात भर में जो परेशानियां, निगेटिव एनर्जी घूम रही है, वातावरण में घूमती है अंधेरा में, तो क्या होगा, आपने जैसे ही गंगा जल, अगर गंगा जल नहीं है तो प्लेन वाटर, नल का पानी, कुएँ का पानी, जो भी आपके पास है, हल्का सा छिड़क देते हैं तो वो नकारात्मक ऊर्जाएँ शांत हो जाती है, चली जाती है। उसके बाद घर के व्यक्ति जो भी बाहर निकलते हैं उनके ऊपर उसका प्रभाव नहीं पड़ता। तो पहला काम यही करना है। आप घर की महिलाएं हैं, पुरुष हैं, कोई भी ये काम कर सकता है। दूसरी चीज़, जब आप घर की साफ सफाई करें, एक बात याद रखें, सावन के महीने में जितने भी शनिवार रविवार आते हैं, घर के मुख्य दरवाजे को धो दें। वैसे आप पूरे ही महीने धो सकते हैं और झाड़ू लगाने के पहले धो दें, यानी कि पानी डालें फिर झाड़ू लगाएं। अब मान लेते हैं आप फ्लैट में रहते हैं, तब तब कुछ नहीं करना, आपको धोना नहीं है, हल्का सा गंगा जल या कोई प्लेन वाटर पानी का छिड़काव कर दें, उसके बाद सफाई करवा लें, इससे भी दोष हट जाएगा। जब आप घर की सफाई करवाइएगा तो फिटकरी मिले हुए पानी से ही सफाई करवाइएगा। फिटकरी नकारात्मक चीज़ों को सोख लेता है और ये पानी आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है। तो फिटकरी मिले से पानी से पोछा लगवाइए, सफाई करवाइए और एक छोटा सा काम करें, आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आम के पत्तों का या अशोक के पत्तों का बंधनवार लगाइए। कब लगाएंगे? देखिए, आप इसको हर सप्ताह चेंज कर सकते हैं या पंद्रह दिन में भी चेंज कर सकते हैं। और आप ये इसको किसी भी रविवार को लगाते हैं तो धन की मुश्किलें दूर होती है, सोमवार को लगाते हैं तो स्वास्थ्य अच्छा रहता है और गुरुवार को लगाते हैं तो चारों दिशाओं से तरक्की होती है। अब आपकी मर्जी पर है, आप जिस भी दिन लगाना चाहें। पुराना वाला चेंज करके आप कहीं भी साइड में डाल दें, रोड साइड, और नया फ्रेश लगा लें।
इसके बाद अपने घर के मुख्य दरवाजे पर हल्दी और चावल के घोल से या सिंदूर और तेल या सिंदूर और घी मिक्स करके आप घर के मुख्य दरवाजे पर स्वस्तिक बनाइए। ये शुभ मंगल प्रतीक चिन्ह जीवन में शुभता को बढ़ाएगा, जीवन में खुशियों को बढ़ाएगा और आपके जीवन में खुशियाँ भर भर कर आएंगी। अब इतना तो हो गया, इसके बाद आप आराम से स्नान कीजिए, पूजा पाठ कीजिए। लेकिन उसके पहले अगर कोई विशेष मनोकामना है, लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है, जैसे कि जीवन में बहुत मुश्किलें हैं, नौकरी नहीं लग पा रही, व्यवसाय अच्छा नहीं चल पा रहा, घर में परेशानी है, टेंशन ज़्यादा हो गया है, कैसी भी समस्या हो, स्वास्थ्य की, धन की, आर्थिक, मानसिक, शारीरिक, आप पास के किसी भी भगवान के मंदिर में जाकर एक उल्टा स्वस्तिक बना दें। स्वस्तिक सिंदूर से ही बनाइएगा, घी तेल जो भी आपके पास है, आपके पास उसी को मिक्स कर लें। जब आपकी मनोकामना विश पूरी हो जाए तब उसी मंदिर या किसी भी मंदिर में जाकर एक सीधा स्वस्तिक बना दें। दीवार पे बनाना है, याद रखिए, मंदिर के बाहर दीवार पर, भीतर से आ, कोशिश करें बाहर से बना लें तो ज़्यादा अच्छा है, वैसे अंदर से भी बना सकते हैं।
देखिए, उसके पहले इस अमावस्या तिथि को पौधे लगाने का विधान है। पीपल का, बरगद का, नींबू का, केले का, बेल का पौधा कहीं भी सार्वजनिक स्थान पर लगाइए, देखभाल कीजिए। जैसे जैसे पौधे बड़े होंगे आपका भाग्य भी वैसे वैसे आपका साथ देने लगेगा।
इसके बाद आप भगवान सूर्य को नियमित रूप से एक लोटा जल जरूर अर्पित कीजिए। आपकी इच्छा अनुसार उसमें सामग्री डालें या फिर प्लेन वाटर भी अर्पित कर सकते हैं, आपकी इच्छा पे है। लेकिन पूरे महीने जब आप शिव जी की पूजा करेंगे तो विशेष प्रयोग करना मत भूलिए। आप अपने घर में भी पूजा कर सकते हैं। लॉकडाउन है, कोरोना वायरस अभी भी कम नहीं हुआ है, इसलिए थोड़ा सावधानी रखना है। तो शिव जी को आप नियमित रूप से जल तो अर्पित करेंगे, साथ ही चंदन भी लगाइए। इससे आपका चंद्रमा बेहतर होगा, मन अच्छा रहेगा, मानसिक समस्याएं दूर होंगी। अगर आप दूध से शिव जी का अभिषेक करते हैं तो फिर इससे शिव जी के जो कंठ में जो विष है उसका जलन भी कम होता है और आपके भी जीवन की समस्या समाप्त होती है। और शाम के वक्त पास के कोई भी शिव जी का मंदिर है वहाँ जाकर एक दीपक जरूर जलाएं। वैसे ये प्रयोग आप रोज कर सकते हैं, अगर आपके लिए संभव ना हो तो हर सोमवार को ही जला दें तो अच्छा रहेगा। अब एक खास प्रयोग देखिए, 108, हमारे हिंदू धर्म में 108 का बहुत महत्व है और आज हम आपको वही बताएंगे कि आप नियमित जब आप अपने घर में पूजा करते हैं तो आप को आज हम बहुत सारी सामग्री सिंपल तरीके से बताएंगे, आप कोई भी एक उपाय कीजिएगा। 108 दाने पीली सरसों के साइड कर लें, एक एक करके नमः शिवाय बोलते हुए शिवलिंग पर अर्पित कर दें।
अब ये आप कर सकते हैं या आप सरसों का पुष्प से भी कर सकते हैं। केसर अर्पित करें शिवलिंग पर तो विवाह संबंधी तमाम समस्याएँ दूर होती है। अगर आप आंकड़े का पुष्प अर्पित करें तो जीवन में खुशियाँ लौट आती है, शत्रु विरोधी शांत रहते हैं और धन प्राप्ति होती है। अगर आप 108 लौंग से शिवलिंग का अभिषेक करें, लेकिन एक बात याद रखिएगा, नमः शिवाय बोलते हुए एक एक करके अभिषेक कीजिएगा तो राहु केतु शांत रहता है। अगर चावल के 108 दाने से अभिषेक करते हैं तो आपके जीवन में अन्न धन वस्त्र की कमी नहीं रहती। अगर इत्र से अभिषेक करते हैं, इत्र पहले थोड़ा सा लगा दें और फिर जल अर्पित करें तो विवाह होने की मुश्किलें दूर होती है। अगर समी के पौधे में आपको पुष्प मिल जाए तो नौ समी के पुष्प ले आएँ और शिवलिंग का अभिषेक करें तो शनिदेव संबंधी हर पीड़ाएँ शांत हो जाती है। और साथ ही साथ अगर आप जल में बेलपत्र डालकर शिवलिंग पर अभिषेक करते हैं तो ये सर्वोत्तम होता है, चाहे वो एक ही बेलपत्र क्यों ना हो। और अभी तक हमने जो भी आपको बताया 108 की संख्या में जितने अनाज हम बता रहे हैं, बाद में सबको इकट्ठा करके आप पास में किसी भी पेड़ के नीचे रख दें, चिड़िया खा लेगी। छत पर मत डालिएगा, नहीं तो राहु एक्टिव हो जाएगा और जीवन में आकस्मिक समस्याएँ आ जाएगी। ये है भाँग। भाँग का पत्ता अगर 108 की संख्या में शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो जीवन में सुख बढ़ता है, सुकून बढ़ता है। अगर 108 सफ़ेद पुष्प से शिवलिंग का अभिषेक करते हैं तो जीवन में खुशियाँ आती हैं। और यह है तीसी का पुष्प, तीसी, ये आपको कहीं भी खेत वगैरह में मिल जाएगा। अगर 108 या एक भी अर्पित कर दे तो सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद आपको मिल जाता है। 108 गेहूँ के दाने अर्पित करते हैं तो वंश वृद्धि होती है, संतान की प्राप्ति होती है, संतान तरक्की करता है। अगर 108 हरा मूंग का आप शिवलिंग पर, याद रखिए एक एक करके अर्पित करना है, नमः शिवाय नमः शिवाय कह के अगर खुद के लिए कर रहे हैं तो किसी और के लिए कर रहे हैं तो ओम नमः शिवाय बोलिएगा। तो मूंग अर्पित करने से बुध की समस्या दूर होती है, धन आता है। और अगर सरसों के पुष्प से अभिषेक करते हैं तो फिर और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, यानी सब कुछ मिल जाता है। अगर पितृदोष परेशान करे तो श्रावण माह में आप शिवलिंग पर जब जल अर्पित करेंगे तो जल में कुशा घास डालकर ही अर्पित कीजिए और कुशा घास निकालकर शिवलिंग पर रख दीजिए। पितृदेव शांत हो जाएँगे, पितृदोष आपका समाप्त हो जाएगा। और इस तरह से आप शिवजी को मना सकते हैं छोटे-छोटे प्रयोग से, क्योंकि शिवजी तो छोटे से आपके से वो तो भाव के भूखे हैं, आप दिल से उनको पुकार लेते हैं, आपके मन में कोई कामना है उनसे कह देते हैं तो वो दौड़े चले आते हैं आपके जीवन की परेशानियों को दूर करने। पूरे सावन में आपके दरवाजे पर गाय बैल जो भी आ जाए कुछ न कुछ खाने की वस्तु जरूर दें, क्योंकि हो सकता है नंदी जी महाराज घूम रहे हों, तो अपनी मन्नत तो आपको पूरा करना ही है। घर के मुख्य दरवाजे पर पानी वाला प्रयोग रोज कीजिएगा, सुबह सोकर उठते ही। एक बात हमेशा याद रखिए।
जब भी शिव जी का आरती करें तो दीपक में लौंग डालकर करें। कपूर जलाते हैं तो कपूर के साथ लौंग डालकर करें। आपकी जितनी भी मनोकामना है वो पूर्ण हो जाएगी। और दीपक में लौंग जरूर डालिए, क्योंकि अद्भुत संयोग के साथ ये अमावस्या आई है। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।